तो हेलो गाइज कैसे हैं आप सबी हमारे नए वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों आईए एक बहुत ही प्यारी सी सुन्दर सी कहानी लाया हूँ आपके लिए इस कहानी को अंदर तक जरूर सुनियेगा और साथ ही साथ यह बताना ना भूलें कि आप अगर रोज की तरह एक भिखारी वहां से निकला करता था लेकिन उस दिन वह सुबह सुबह निकला और सीधा सेट के द्वारे पर पहुंचा और जैसे ही द्वारे पर पहुंचा वह भजन बहुत प्यारा गुन-गुना रहा था और भीक में रोटी मांग रहा था क्योंकि उसे बहुत तेजी से भूंक लगे हुई थी और सिठानी जब अंदर गई और अंदर जाने के बाद उसने कहा कि रुकना मैं तुम हारे लिए रोटी ला रही हूं तुम भजन गुन-गुनाते रहना जाना मत और जब भजन गुन-गुना रहा था बहुत ही प्यारा बजन उसका लग रहा था सेड बैठे यह सब देख रहा था कि वह भजन भी गुन-गुना रहा है बीच-बीच में रोटी भी मांग रहा है कि सिठानी मुझे रोटी दे दो और जो सिठानी थी वह कहती थी अंदर से रुको रुको मैं हाथ में रोटी ली हूं आ रही हूं और तुम्हारी यह बात समझ भी नहीं आ रही कि तुम हाथ में रोटी लिए खड़ी हो और बोल रही हो कि मैं आ रही हूँ रुकना तुम जाना मत और वह जो भिखारी है रोटी माँग रहा है तो अगर यह क्या कर रही हूँ तुम तब वह सिठानी बहुत सुन्दर बात कहती है वह कहती है यह जो भिखारी इतना प्यारा भजन गा रहा है मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा है और मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा और इसका भजन मेरे को सुनने में मिल जाए क्योंकि अगर मैं इसे तुरंतर ले जाकर रोटी दे दूँगी तो यह यहां से आंगे चल जाएगा और मैं इसका भजन और सुनना चाहती हूँ दोस्तों यह चोटी सी कहानी हमें जीवन में यह बात सिखाती कि कई दफ़ा ऐसा होता है कि हम इश्वर से प्रार्थना कर रहे होते हैं लेकिन हमें ऐसा लगता है कि हम बार बार इश्वर से प्रार्थना करते हैं लेक की और प्रार्थना सुनना चाहता है क्या आप दिल से प्रार्थना कर रहे हैं वह सुनना चाहता है तो दोस्तों कभी भी भक्ती भजन मत छोड़िये कहते हैं कि जीवन में दो चीजों को नहीं छोड़ना चाहिए एक भक्ती और दूसरा भोजन क्योंकि यदि आप भोजन छो लगा हुए है अगर इंडी स्क्रीन नहीं लगा हुए तो हमाई चैनल में जाए और देखें एक बहुत ही प्यारी सी कहानी दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए बहुत-बहुत शुक्रिया